अभी का जो मार्केट है वो अभी जो है वो तो रिवर्स कर रहे हैं, मार्केट ऊपर की ओर जाने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, और यहाँ पर डाउन ट्रेंड हो चुका है मार्केट। तो यहाँ पर दोस्तों अभी हम डाउन की ही अपॉर्चुनिटी प्लेस करने की कोशिश करेंगे। ओके, मार्केट जो रिवर्स हो रही है, एक स्विंग से मार्केट जो है वो रिवर्स होने की कोशिश कर रही है। ओके, स्विंग हाई से रिवर्स हो रही है, एक रेड कैंडल आई है उसको पूरा रिजेक्ट कर दिए हैं और अभी जो है बायर्स भी हाई इंडिकेट किया है। तो मैं एक अप डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस कर देता हूँ यहाँ पर। ओके, तो इसके भी क्लोजिंग देख लेते हैं कहाँ पर हो रही है। स्पिनिंग कैंडल बना है, एक हैमर कैंडल है, उसके बाद बायर्स हमें कंटिन्यूशन साइन दिए मार्केट में। ओके, और टारगेट भी लगभग ऊपर ही है। तो ये आज की मेरी फर्स्ट ट्रेड है। अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। ओके ओके ट्रेड मेरी विन हो गई है। तो वो ट्रेड मेरी विन हो गई थी और अभी जो है अभी कैंडल को स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन है अपर साइड से और जो बायर का कैंडल है वो अपने हाई के अंदर क्लोजिंग कर रहे हैं। तो ये कैंडल अभी रेड भी बन सकती है क्योंकि ऊपर से इसको रिजेक्ट है। जो लेफ्ट साइड में आप स्ट्रॉन्ग सेलर का कैंडल देख रहे हो उसका जो 50% है वहाँ से स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन है कैंडल को और ये कैंडल अभी रिवर्स कर रही है मार्केट में। ओके, तो इसकी जो क्लोजिंग है वहाँ पर हो गई है, बट उन्होंने बायर का जो पोजीशन है दोस्तों उसको ब्रेकआउट किया है। तो ये कैंडल जो है ग्रीन बन सकती है, यहाँ पर मार्केट में रिवर्स हो सकती है। ओके, मैंने वहाँ पर स्पिनिंग कैंडल के लोअर विक पर मैंने वहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन रखा है, वो बायर्स वहाँ से अपनी एंट्री दिखाए थे। तो ये कैंडल आपकी ग्रीन भी बन सकती है। ओके, कैंडल रिजेक्ट हो गया है इसके की लेवल से इंगल्फिंग का। ओके, और उन्होंने अभी एक न्यू लो भी लगा दिया है कि मार्केट वहाँ से नीचे जा सकती है। ओके, तो इसकी क्लोजिंग देख लेते हैं कहाँ पर हो रही है, उसके बाद नेक्स्ट ट्रेड प्लेस करने की कोशिश करते हैं।
ओके, कैंडल की क्लोजिंग अभी उस राउंड नंबर के ऊपर ही हो गई है। ओके, बट कैंडल को पूरा रिजेक्ट कर दिया है, बट फिर भी यहाँ पर वेट करना हमारे लिए बेहतर होगा यहाँ पर। ओके, क्योंकि कैंडल ने क्लोजिंग करवा दी गई है इसकी ग्रीन कैंडल की 300 के राउंड नंबर के ऊपर। ओके, तो यहाँ पर इंगल्फिंग बना है अभी, तो बायर्स यहाँ पर रिट्रेसमेंट बन सकते हैं और मार्केट अभी नीचे कंटिन्यू कर रही है। ओके, तो मार्केट यहाँ से एक लो लगाने भी जा सकती है। ओके, अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। ओके, तो उन्होंने दोस्तों वहाँ पर गैप डाउन कर दिया है। मैंने ट्रेड प्लेस कर दिया है डाउन की, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी डाउन ट्रेंड, यहाँ से एक कैंडल रेड बन सकती है आपकी। ट्रेड लेने का रीज़न मेरा क्या था कि कैंडल को स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन है। ओके, पहली बात सेलर को स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन है नीचे से, और बायर्स को आना था। ओके, कोई gap up and gap down ना करके, और कैंडल वहाँ पर जिस प्राइस पर बायर्स आना चाहते थे उस प्राइस को कैंडल जो है स्किप कर रहा है, गैप डाउन कर रहा है। तो मैंने यहाँ पर दो ट्रेड प्लेस कर दिया है, बट अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। भगवान भरोसे हमने ट्रेड प्लेस कर दिया है। ओके, ओटीसी है वैसे तो। ओके, ट्रेड मेरी अभी लॉस हो रही है, तो नीचे बायर्स है मार्केट में। ओके, तो कैंडल जो है, ओके, मैंने यहाँ पर फिर से ट्रेड प्लेस कर दिया। क्यों? क्योंकि मैंने बताया था कि यहाँ पर एक कैंडल को रेड कैंडल बननी है, जहाँ पर मैंने डाउन की ट्रेड प्लेस की थी। कैंडल जो है वो गैप डाउन करके ऊपर जा रही है और वो डायरेक्ट क्लोजिंग कर रही है। तो मैंने वहाँ पर एक थ्री रिवर्स कर दिया है कैंडल को। ओके, तो इसकी अभी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है और इसको दिक्कत कहाँ पर आ रही है। ओके, मैंने आपको बताया कि यहाँ पर मैं जो स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल अभी आई है प्रीवियस कैंडल, तो वो गैप डाउन करके आ रही है। मैंने वहाँ पर डाउन की ट्रेड प्लेस की थी। जो पिन बार हैमर कैंडल बना हुआ है रेड कैंडल, वो हमें डाउन डायरेक्शन की ओर कंटिन्यूशन साइन दे रही है मार्केट में, बट ये गैप डाउन करके आ रहे हैं बायर, तो सेलर रिकवरी करने की कोशिश करेगा। ओके, तो वो अभी वीक है और इसको इस वीक के ऊपर ही रखा गया है। ओके, तो ये कैंडल आपकी ग्रीन भी बन सकती है। ओके, तो इसका भी वेट कर लेते हैं, ये कैंडल क्या बनती है। वैसे तो इसे ग्रीन बन जाना चाहिए मेरे हिसाब से। ओके, क्यों? क्योंकि सेलर आप देख रहे हो सेलर वीक है अभी। ओके, और न्यू हाई लगा रहा है और बायर्स उसे इस पिन बार के अपर वीक पर ही सेलर को क्लोजिंग करवा रहे हैं। तो इस कैंडल का टास्क रहेगा कि ग्रीन बनना और टारगेट मेरे पास अभी ये है। ओके, तभी मैंने यहाँ पर ट्रेड प्लेस कर दी है आपकी। बाकी इसकी अभी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। वैसे तो ट्रेड मेरे को नहीं लेना चाहिए था यहाँ पर, बट मैंने देख करके जो मैंने बताया वो मैंने देख करके ट्रेड प्लेस कर दिया है यहाँ पर। अभी इसकी क्लोजिंग कहाँ करवा रहे हैं वो देख लेते हैं। ओके, तो कैंडल यहाँ पर ग्रीन बन गई है, फिर से इन्होंने गैप डाउन कर दिया है और ट्रेड जो है मेरी वो रिफंड हो गई है। ओके, ट्रेड मेरी रिफंड हो गई है। अगर मेरी ट्रेड जो है सेफ्टी मार्जिन से लगती तो वो विन होने के चांसेस थे। ओके, अभी कैंडल वहाँ पर गैप डाउन कर दिया है, तो इसकी अभी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। इसका वेट करना पड़ेगा इस कैंडल का। ओके, तो मार्केट जो है नीचे तो जा सकती है दोस्तों, अभी मार्केट में एम पैटर्न भी बन सकता है। ओके, बायर, बायर जो इंटरेस्टेड है वो इस प्राइस पर इंटरेस्टेड है, जो आप रेड कैंडल का हैमर कैंडल देख रहे हो उस प्राइस पर बायर्स हैं, हावी हो रहे हैं मार्केट में। ओके, अभी सेलर स्ट्रॉन्ग आने की कोशिश कर रहा है। ओके, एम पैटर्न बना करके, तो नेक्स्ट कैंडल आपकी रेड हो सकती है। कैंडल की जो ओपनिंग हुई है अभी गैप अप हुई है, वो इस ग्रीन कैंडल के ओपनिंग प्राइस पर है, जहाँ पर डोजी का लेवल है। ओके, तो कैंडल वहाँ से ग्रीन भी बन सकती है, तो इसका तो वेट करना पड़ेगा। एंड अभी सेलर जो है वो स्ट्रॉन्ग आए तो कैंडल आपकी रेड भी बन सकती है, क्योंकि ऊपर से रिजेक्शन लेकर के कैंडल रेड बन सकती है मार्केट में। जहाँ पर मेरी अभी येलो लाइन है वहाँ से कैंडल रिजेक्ट होकर के एक रेड कैंडल भी बन सकती है। ओके, तो इसका अभी वेट कर लेते हैं, ये कैंडल क्या बन रही है अभी, इसकी क्लोजिंग भी देखते हैं, इसको कहाँ पर क्लोजिंग करवा रहे हैं।
ओके, मैंने यहाँ से दो ट्रेड प्लेस कर दिए अप डायरेक्शन की, क्योंकि मैंने यहाँ पर ट्रेड जो लिया है वो ये जो आप एम का निकलाइन देख रहे हो उसको ब्रेकआउट करने के बाद ही मैंने यहाँ पर ट्रेड लिया है अप डायरेक्शन की। बट मुझे यहाँ पर वेट करना चाहिए था। ओके, इस बायर के साथ मुझे कंटिन्यू नहीं करना चाहिए था। ओके, बट मैंने कंटिन्यू किया, दो ट्रेड मैंने वहाँ पर प्लेस कर दिया है क्योंकि वहाँ पर प्रेसिंग लाइन का पैटर्न बनाया जा रहा है और प्लस इस स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल का 50% ब्रेकआउट है और इस निक लाइन का ब्रेकआउट कर रहे हैं दोबारा से। तो ओके, तो इस वजह से मैंने ट्रेड ली थी और ये ट्रेड जो है मेरी अभी लॉस हो रही है। ओके, तो हमें तो एम के साथ ही जाना है, वहाँ पर कंटिन्यू करना है मार्केट में। ओके, तो यहाँ पर मैंने ले लिया है ट्रेड। तो इसकी अभी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। ये कैंडल मुझे जो अभी प्रीवियस कैंडल आई है रेड कैंडल, वो बायर को इंगल्फ करके आ रही है और स्ट्रॉन्ग हो रही है। ओके, आप देख सकते हो कि ना ही अपर साइड फाइट है ना ही लोअर साइड फाइट है। ओके, सेलर स्ट्रॉन्ग हैं। ओके, तो ये ट्रेड मैंने यहाँ पर प्लेस कर दी है और लेवल तो कोई नीचे नहीं था। ओके, अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं। स्ट्रॉन्ग इसको रिजेक्शन आ चुकी है अभी। ओके, ट्रेड मेरी विन हो गई। कैंडल की जो क्लोजिंग है वो मैं हॉरिजॉन्टल लाइन लगा दे रहा हूँ वहाँ पर। ओके, जो कैंडल की क्लोजिंग है दोस्तों वो वहाँ पर हो गई है। ओके, वहाँ पर है मॉर्निंग स्टार का जोन बन रहा है वहाँ पर, तो वो एक डिमांड जोन अभी बन रहा है मार्केट में, तो इसका हम वेट कर लेते हैं क्योंकि वहाँ से एक कैंडल रिवर्स भी कर सकती है। यहाँ पर मॉर्निंग स्टार का पैटर्न बना हुआ था तो वो पीछे जा कर के वर्क कर सकती है, वहाँ पर एक जोन बन रहा है तो यहाँ पर वेट करेंगे। ओके, एक दो कैंडल यहाँ पर ग्रीन कैंडल बन सकती है। कैंडल ने अभी जो क्लोजिंग की है वो एक प्रेसिंग लाइन का पैटर्न बनाई है और उन्होंने एक न्यू हाई इंडिकेट किया है मार्केट में। ओके, और उनकी जो क्लोजिंग है वो सेलर के अंदर ही है, तो इसका वेट करना ही बेहतर होगा क्योंकि कैंडल तो रेड भी बन सकती है एंड ऊपर हाई लगाई है तो वो ग्रीन भी बन सकती है।
अभी ये सेलर जो है हमें कंटिन्यूशन साइन दे रहे हैं मार्केट में कि मार्केट नीचे जा सकती है। अभी रिजेक्शन आ चुकी है कैंडल को और इसकी अभी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर करवा रहे हैं ये। ओके ओके तो कैंडल यहाँ पर ग्रीन बन गई है लास्ट सेकेंड में। ओके तो नेक्स्ट कैंडल आपकी ग्रीन हो सकती है। ओके बट फिफ्टी फिफ्टी रहेगा ये, क्योंकि इन्होंने डायरेक्ट क्लोजिंग कर दिया एक न्यू लो लगा करके। ओके इन्होंने न्यू लो लगा करके क्लोजिंग कर दिया है डायरेक्ट, तो कैंडल ऊपर से रिजेक्ट हो सकती है मार्केट में। तो बेहतर होगा कि हम अच्छी अपॉर्चुनिटी का वेट करें। ओके ऊपर मेरे पास ट्रेंड लाइन है, आप देख रहे हो कि मार्केट में ट्रेंड लाइन है ऊपर से, तो उसका भी हम अच्छे से ख्याल रखेंगे। कैंडल को दिक्कत आ रही है वही स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल का फिफ्टी परसेंट। ओके वहाँ से इसको रिजेक्ट कर दिया गया है। ओके उसकी क्लोजिंग हो गई है उसके नीचे। ओके तो आपकी कैंडल रेड बन सकती है, बट कैंडल जो है ग्रीन कैंडल वो एक मार्केट में कंटिन्यूशन कैंडल है। ओके कैंडल अगर नीचे आती है तो ट्रेड तो हो सकती है अप डायरेक्शन की, जहां पर मेरी अभी येलो लाइन की हॉरिजॉन्टल लाइन है वहां से अप डायरेक्शन की ट्रेड हो सकती है, बट कैंडल वहां तक नहीं आई है थर्टी सेकंड से पहले और हमने ट्रेड प्लेस नहीं किया है। ओके तो अभी कैंडल जो है स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बन रही है, कहाँ से? वो स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल के फिफ्टी परसेंट से रिजेक्ट कर दिया गया है इस बायर को। ओके अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है। कैंडल को जो दिक्कत आई है अभी वो टू फिफ्टी का शायद राउंड नंबर है, वहाँ से इसको दिक्कत आई है। ओके तो इसकी क्लोजिंग वहीं पर है। कैंडल जो है मुझे कंटिन्यूशन कैंडल दे रहा है साइन की मार्केट यहाँ से नीचे जा सकती है, ऐसा हमें बताया जा रहा है सेलर्स द्वारा। बट एक कैंडल का वेट करेंगे क्योंकि यहाँ पर इंगल्फिंग का रिटेस्ट हो सकता है मार्केट में और तीन बायर का मोमेंटम भी है। ओके और बायर का लास्ट कैंडल भी स्ट्रॉन्ग है दोस्तों, तो यहाँ पर बायर्स ट्राई कर सकते हैं मार्केट को ऊपर ले जाने के लिए।
तो इसका वेट कर लेते हैं, ये कैंडल क्या बन रही है अभी। बाकी तो कंटिन्यूशन कैंडल था मार्केट में ये कैंडल, ओके, जो अभी इंगल्फिंग बना हुआ है। यहाँ पर देखते हैं क्या हाल चाल है अभी, यहाँ पर बायर्स अवेलेबल हैं कि नहीं। मुझे स्ट्रॉन्ग पुश चाहिए बायर का। ओके, अगर यहाँ पर बायर्स अवेलेबल हैं तो ओके। ओके, नेक्स्ट कैंडल आपकी ग्रीन हो सकती है, तो मैंने यहाँ पर थ्री ट्रेड प्लेस कर दिया है, बट कैंडल वहाँ पर गैप डाउन कर रहा है दोस्तों, तो थोड़ी रिस्की है। ओके, बट मैंने आपकी प्लेस की है क्योंकि वहाँ पर बायर्स को आना था मार्केट में। क्यों आना था? क्योंकि तीन कैंडल का मोमेंटम है और सेलर डायरेक्ट कंटिन्यू नहीं कर सकते बिना रिट्रेसमेंट के। ओके, बिना रिट्रेसमेंट के कोई भी पार्टी कंटिन्यू नहीं कर सकता, उसको रिट्रेसमेंट देना ज़रूरी रहता है मार्केट में। ओके, इसी वजह से मैंने ट्रेड प्लेस की है, बट ये भी अभी तो चल रही है प्रॉफिट पर। इसको देखते हैं इसकी क्लोजिंग कहाँ पर हो रही है। ओके, कैंडल जो है ऊपर से रिजेक्ट हो गई है। ओके, अभी तो रेड बन रही है कैंडल। ओके, तो ये रेड बन गई है और इसकी जो क्लोजिंग है वो ग्रीन कैंडल की जो है हैमर कैंडल वहाँ पर क्लोजिंग है। ओके, ट्रेड मेरी लॉस हो गई है, तो रिकवर भी अपन करेंगे दोस्तों। अपनी ट्रेड जो लॉस हुई है उसको तो रिकवर हम करेंगे मार्केट में। ओके, कैंडल बस मुझे यहीं पर चाहिए थी ट्रेड। ओके, इसको कोई रिजेक्शन वगैरह नहीं है दोस्तों इस एक शूटिंग स्टार को, बट वेट कर लेते हैं। यहाँ पर कोई रिजेक्शन नहीं है तो थोड़ा दिक्कत है यहाँ पर। ओके, वेट कर लेते हैं। यहाँ पर ट्रेड जो है मेरी लॉस हो गई है, थ्री ट्रेड जो मैंने प्लेस की थी वहाँ पर वो मेरी लॉस हो गई है, और वो लॉस का वो लॉस का कारण है वो गैप डाउन। ओके, और अभी भी ट्रेड शायद मेरी लॉस पर है। ओके, तो ये तो विन हो गई है, जो मेरी ट्रेड लॉस हुई थी वो रिकवर हो गई है। ओके, तो अपन अभी मार्केट से निकलने की कोशिश करेंगे जल्द से जल्द। ओके ओके, ये ट्रेड लेने का सिंपल सा रीज़न था दोस्तों कि आप देख रहे हो कि वहाँ पर हैमर कैंडल है। ओके, हैमर कैंडल है, उसके विक पर ही कैंडल जो है क्लोजिंग कर रहा है रेड कैंडल। ओके, तो मैंने आपकी ट्रेड प्लेस की थी और जो कैंडल है रेड कैंडल वो गैप डाउन करके आ रही थी, मतलब कि वहाँ पर बायर्स को आना चाहिए था। ओके, आप देख रहे हो कि बायर्स ने ट्राई किया था फर्स्ट में। ओके, ओपनिंग होते ही बायर्स ने ट्राई किया था, बट ये गैप डाउन के चक्कर में ट्रेड भी मेरी लॉस हुई और कैंडल जो है वो रेड भी बनी।
ओके, अभी जो जो ग्रीन कैंडल है प्रीवियस वो तो वीक कैंडल है, उसने एक न्यू भी लगाया, न्यू लो भी लगाया है। तो यहाँ पर इस कैंडल का वेट कर लेते हैं, ये कैंडल अभी क्या बनी, अभी तो वो स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बन रही है और उन्होंने यहाँ पर गैप डाउन कर दिया है। और वो गैप डाउन क्यों है, वहाँ पर कोई लेवल वगैरह तो मुझे नहीं दिखा। ओके, वहाँ पर कोई लेवल वगैरह नहीं है, जो रेजिस्टेंस है वो तो ऊपर है। तो कैंडल यहाँ पर गैप डाउन क्यों कर रही है, ओके, वो हमें नहीं पता। अभी मॉर्निंग स्टार का पैटर्न बना हुआ है अभी। ओके, तो अभी इस कैंडल का वेट कर लेते हैं। कैंडल यहाँ पर रेड भी बन सकती है। ओके, बट वेट, इस कैंडल का जो प्रीवियस कैंडल है उसका हम कैंडल रिएक्शन नहीं देखे थे, इसको दिक्कत कहाँ से थी। ओके, अभी इस कैंडल की क्लोजिंग देखते हैं एंड इसका रिएक्शन भी आप देखते रहना दोस्तों। ओके ओके, मॉर्निंग स्टार के की लेवल से सपोर्ट लेकर के कैंडल ऊपर जा रही है और उन्होंने उसके की लेवल पर ही क्लोजिंग कर दिया है। ओके, क्या वहाँ पर एक रेड कैंडल बन सकती है? नहीं बन सकती दोस्तों। क्यों नहीं बन सकती? क्योंकि अभी अभी बायर्स अपनी बॉडी इंक्रीज किए हैं। ओके, तो ये कैंडल जो है रेड नहीं बन सकती मेरे हिसाब से। अगर बन भी जाती है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। वैसे तो कैंडल को नहीं बनना चाहिए था यहाँ पर रेड। ओके, एक डोजी कैंडल बन सकती है यहाँ पर, ग्रीन डोजी कैंडल या फिर डोजी रेड कैंडल बन सकती है, ऐसा कुछ मार्केट में सीन है यहाँ पर। अभी इसकी क्लोजिंग देख लेते हैं, इसको दिक्कत कहाँ से आ रही है मार्केट में। यहाँ पर सेलर अपना घर बचा पा रहे हैं या फिर नहीं। ओके, अभी ये हमें कंटिन्यूशन साइन दे रहे हैं, बट कैंडल की जो क्लोजिंग करवाई गई है वो ग्रीन कैंडल की अपर विक पर है, तो वहाँ पर मैंने अप की ट्रेड प्लेस कर दी है। ओके, तो अभी इसका वेट कर लेते हैं। कैंडल तो अभी रेड बन रही है, जहाँ पर मैंने अभी हॉरिजॉन्टल लाइन ब्लू कलर की रखी है वो बायर का जो है अपर विक है। ओके, जो सेलर्स आ रहे थे वो हमें एक हाई इंडिकेट करके आए हैं, हाई इंडिकेट करके अभी आए हैं सेलर, और वो है उस इंगल्फिंग का कंटिन्यूशन कैंडल है वो रेड कैंडल। बट कैंडल की क्लोजिंग कहाँ करवाई जा रही है दोस्तों, इस ग्रीन कैंडल की अपर विक पर। ओके, अभी जो कैंडल को रिजेक्शन आई है वो ये की लेवल है मॉर्निंग स्टार का। ओके, कैंडल की क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है।
ओके, ट्रेड मेरी लॉस हो गई है वहाँ पर। ओके, और यहाँ पर स्ट्रॉन्ग अभी बायर्स आ रहे हैं मार्केट में। ओके, मैंने यहाँ पर फोर ट्रेड प्लेस कर दिया है पुट डायरेक्शन की। कैंडल को रिजेक्शन थी दोस्तों। ओके, बट वेट करेंगे यहाँ पर। ट्रेड शायद मैंने गलती से ले ली है वो trade, but wait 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 wait. Okay, इतनी स्ट्रॉन्ग कैंडल बन रही है अभी। ओके, तो इसको भी रिकवरी करनी पड़ेगी दोस्तों। ओके, कैंडल को कहाँ से दिक्कत आ रही है वो देख लेते हैं। ओके, मैंने वहाँ पर फिर से डाउन की ट्रेड प्लेस कर दी है। वहाँ पर दो ट्रेड मैंने वहाँ पर प्लेस कर दी है। ओके, कैंडल को, एक कैंडल को रिवर्स होना था मार्केट में, ऐसा उन्होंने जो क्लोजिंग किया है वो तो ओवरलैप के ऊपर ही है, तो ये कैंडल ऊपर भी जा सकती है। ओके, तो ये कैंडल मेरी लॉस हो सकती है, ऐसा कुछ मार्केट हमें बता बताया जा रहा है, क्योंकि उन्होंने उस ओवरलैप को ब्रेकआउट कर दिया है जहां पर मेरी अभी येलो कलर की हॉरिजॉन्टल लाइन है। ओके, तो कैंडल वहां से ग्रीन बन सकती है। अभी भी रेजिस्टेंस जो है काफ़ी ऊपर है और 300 का राउंड नंबर भी ऊपर है दोस्तों, काफ़ी ऊपर है। ओके, तो कैंडल यहाँ पर ग्रीन बन सकती है। ओके, ये कोई सो ट्रेड नहीं है। ओके, बट अभी जो ट्रेड मेरी विन हो रही है, क्योंकि जो स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है वो जो मेरी ब्लू लाइन है वो इस ग्रीन कैंडल की अपर वीक है, इसका ब्रेकआउट नहीं कर पाए थे, इसी वजह से मैंने ट्रेड वहाँ पर प्लेस की थी। ओके, तो ट्रेड मेरी विन हो गई है और रिकवर भी हो गई है मेरी लॉस। तो मैं अब ट्रेड प्लेस करूँगा जहाँ पर मेरे को अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी दोस्तों। मैं वहाँ पर तुक्काबाजी नहीं करूँगा। कैंडल अभी गैप अप कर दिया है वहाँ पर ग्रीन कैंडल। ओके, और जो सेलर हैं दोस्तों वो हाई लगा करके आ रहे हैं, मार्केट वहाँ से नीचे जा सकती है। क्यों? क्योंकि वो एक लेवल है जहाँ पर मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन रखा है, वो एक लेवल है, तो उसका रिटेस्ट करके मार्केट फिर से कंटिन्यू डाउन डायरेक्शन की ओर कर सकता है। ओके, कितनी बार वर्क कर रहा है वो लेवल मैं यहाँ पर आपको मार्क करके दिखा दे रहा हूँ, वो स्ट्रॉन्ग लेवल है मार्केट में। ओके, इसका रिटेस्ट करके मार्केट फिर से डाउन ट्रेड की ओर कंटिन्यू कर सकता है।
ओके, इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर हो रही है, उसके बाद नेक्स्ट ट्रेड प्लेस करने की कोशिश करते हैं। वो लास्ट ट्रेड होगी मेरी। ओके, लास्ट ट्रेड होगी मेरी, तो इसके बाद अपन निकल लेंगे मार्केट से। ओके, ये कैंडल अभी रेड बन रही है। ऐसा कुछ सीन है कि मार्केट में कैंडल रेड भी बन सकती है और ग्रीन भी बन सकती है दोस्तों। ओके, क्योंकि इन्होंने 50% का ब्रेकआउट किया है स्ट्रॉन्ग कैंडल और उन्होंने डायरेक्ट क्लोजिंग किया है, तो ये कैंडल अभी ग्रीन बन रही है और उसकी जो क्लोजिंग करवाई जा रही है वो जो रेड कैंडल है उसके विक पर करवाई जा रही है। ओके, और अभी भी जो रेजिस्टेंस है वो ऊपर है। ओके, कैंडल अगर वहाँ ब्लू लाइन तक जाती है तो ट्रेड एक डाउन की हो सकती है दोस्तों। ओके, वहाँ से जहाँ पर मैंने ब्लू कलर की हॉरिजॉन्टल लाइन लगाई हुई है। ओके, तो वहाँ पर मैंने ट्रेड प्लेस कर दिया है डाउन की। क्यों? क्योंकि जो कैंडल की क्लोजिंग है वो एक रेड कैंडल की लोअर विक पर है। ओके, तो कैंडल को तो ऊपर जाने नहीं देंगे इस लेवल के ऊपर सेलर। ओके, तो वहाँ पर मैंने ट्रेड प्लेस कर दिया है उस हॉरिजॉन्टल लाइन के, एग्जैक्ट हॉरिजॉन्टल लाइन पर है मेरी ट्रेड। ओके, वो एक मार्केट में रेजिस्टेंस है अभी। ओके, ट्रेड मेरी विन हो गई और वो लास्ट ट्रेड थी मेरी। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर चैनल पर नए होगे सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना दोस्तों। ओके, तो थैंक यू।